Deepika Padukone आए दिन सुर्खियों में बनी रहती है। एक्ट्रेस कभी अपने लुक्स को लेकर तो कभी अपनी गजब की एक्टिंग को लेकर लाइमलाइट बटोरती है, लेकिन इन दिनों वो किसी और वजह से ही चर्चा में है। हाल ही में पति रणवीर सिंह के साथ कॉफी विद करण में दीपिका नजर आई थी, जहां उन्होंने अपने रिलेशनशिप्स पर बात की थी। उन्होंने कहा था कि रणवीर से कमिटेड होने से पहले वो एक दो और लोगों से बातचीत कर रही थी। इसके बाद से सोशल मीडिया पर उनके पुराने अफेयर्स को लोगों ने कुरेदना शुरू कर दिया और अब इसका एक शर्मनाक नमूना सामने आया है, जो कहीं और से नहीं, उत्तर प्रदेश के विश्वविद्यालय banarashinduuniversity का है। सोशल मीडिया पर यह वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। दावा किया जा रहा है कि ये वीडियो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के एनुअल फेस्ट का है। कहा जा रहा है कि इस फेस्ट में दीपिका के अफेयर्स और पर्सनल लाइफ पर एक नाटक दिखाया गया, जिसमें उनके सभी बॉयफ्रेंड का लाइफ में आना और जाना शामिल था। ट्विटर से लेकर इंस्टाग्राम पर वायरल हो रहे इस वीडियो को लोग शर्मनाक बता रहे हैं। लोगों का कहना है कि इस तरह से किसी की पर्सनल लाइफ को नहीं उछाला जा सकता। सामने आई वीडियो में आप देख सकते हैं कि बड़ी एलईडी स्क्रीन पर दीपिका के सभी एक्स बॉयफ्रेंड की तस्वीरें दिखाई जा रही है, जिसमें दीपिका भी साथ खड़ी है। वहीं एक लड़की बाजीराव मस्तानी वाले आउटफिट में दीपिका के किरदार में स्टेज पर परफॉर्म कर रही है। इतने पर ही ये मामला नहीं रुक रहा। जैसे ही बैकग्राउंड में लगी एलईडी पर नए अफेयर का किस्सा शुरू होता है, ठीक वैसे ही स्टेज पर नए शख्स की एंट्री होती है। वीडियो के वायरल होने के तुरंत बाद सोशल मीडिया यूजर्स ने इस पर प्रतिक्रिया देना शुरू किया, जहां कुछ कॉलेज ने छात्रों के नाटक की तारीफ की तो किसी ने इसकी निंदा की है। बता दें कि कपल ने अपनी शादी का वीडियो हाल ही में कॉफी विद करण में शोकेस किया था।